हेलो एवरीवन, हम लोगों का प्रश्न है एक सौ इकहत्तर का अभाज्य गुणनखंड क्या है। तो चलिए दोस्तों एक सौ इकहत्तर का अभाज्य गुणनखंड निकालते हैं और देखते हैं कि एक सौ इकहत्तर का अभाज्य गुणनखंड यानी कि प्राइम फैक्टर्स क्या होता है। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, देखिए हम क्या करेंगे, एक सौ इकहत्तर जो यह संख्या है इसको यहाँ पर लिख लेंगे। अब दोस्तों क्या करना होता है, इस संख्या को कटाना होता है और सिर्फ अभाज्य संख्या से कटाना होता है। तो जैसा कि दोस्तों हम लोग जानते हैं कि सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो होती है, तो हम देखेंगे क्या यह संख्या दो से कटेगी। तो देखिए दोस्तों दो से कटने का नियम होता है, जिस भी संख्या की इकाई का अंक जीरो रहेगा, दो रहेगा, चार रहेगा, छः रहेगा और आठ रहेगा तो वह संख्या दो से कट जाती है। लेकिन दोस्तों इस संख्या की इकाई का अंक यहाँ पर एक है, इसलिए दोस्तों यह संख्या दो से नहीं कटेगी। तो अब हम दोस्तों देखेंगे क्या यह संख्या तीन से कटेगी। तो देखिए दोस्तों तीन से कटने का नियम होता है, यदि जिस भी संख्या के अंकों का योग तीन से कट जाता है तो वह संख्या भी तीन से कट जाती है। तो चलिए दोस्तों इस संख्या के अंकों को जोड़ते हैं और देखते हैं क्या तीन से कटता है। तो देखिए इस एक में इस सात को जोड़ें तो कितना होगा, आठ होगा, और आठ में इस एक को जोड़ें तो कितना होगा, नौ होगा। तो दोस्तों नौ जो संख्या है वो तीन से कट जाती है, इसलिए दोस्तों एक सौ इकहत्तर जो यह संख्या है ना यह भी तीन से कट जाएगी। तो चलिए दोस्तों इसको हम तीन से कटा देते हैं। दोस्तों हमारे साथ आप लोग यहाँ पर प्रॉपर कटाना सीखिएगा, तभी दोस्तों आप लोग इस तरह के अभाज्य गुणनखंड वाले सवाल बहुत ही आसानी से और जल्दी बना पाएंगे। देखिए दोस्तों यहाँ पर तो पहले एक है, तो दोस्तों एक जो यह है ना यह इस तीन से छोटा है, इसलिए क्या करेंगे इस सात को भी ले लेंगे। तो एक और सात मिलकर कितना हो जाएगा, सत्रह हो जाएगा। तो अब दोस्तों हम देखेंगे कि इस तीन के पहाड़ा में सत्रह आता है। तो जैसा कि दोस्तों हम लोग जानते हैं कि तीन के पहाड़ा में सत्रह नहीं आता है, तो अब क्या करेंगे, देखेंगे कि इस तीन के पहाड़ा में सत्रह से कम कोई संख्या आती है, तो हाँ पंद्रह आती है। कितने बार में, पाँच बार में। इसलिए दोस्तों हम क्या करेंगे, इस सत्रह को पंद्रह बना देंगे। तो दोस्तों इस सत्रह को पंद्रह बनाने के लिए क्या करना होगा, इस सत्रह में से इधर दो भेजना होगा। तो चलिए हम भेज देते हैं। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, देखिए यहाँ पर तो सत्रह था, लेकिन जब सत्रह में से इधर हम दो भेज दिए तो यहाँ पर कितना हो गया, पंद्रह न हो गया। अब दोस्तों क्या होगा, यह पंद्रह जो है यह इस तीन से पाँच बार में कट जाएगा, क्योंकि तीन पचे पंद्रह होता है। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, देखिए इस एक के आगे आकर दो लग गया है, तो दो और एक मिलकर कितना हो जाएगा, इक्कीस हो जाएगा। तो अब दोस्तों क्या होगा, यह इक्कीस भी इस तीन से सात बार में कट जाएगा, क्योंकि तीन सत्ते इक्कीस होता है। देखिए दोस्तों यहाँ पर तो संतावन आ गया। तो चलिए इस संख्या के अंकों को जोड़ते हैं और देखते हैं क्या अभी यह तीन से कटता है। तो देखिए इस पाँच में इस सात को जोड़ेंगे तो कितना होगा, बारह होगा। तो दोस्तों बारह जो संख्या है वो तीन से कट जाती है, इसलिए संतावन जो यह संख्या है यह भी तीन से कट जाएगी। तो चलिए इसको हम तीन से कटा देते हैं। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, देखिए यहाँ पर तो पाँच है, तो दोस्तों हम देखेंगे कि इस तीन के पहाड़ा में पाँच आता है। तो जैसा कि दोस्तों हम लोग जानते हैं कि तीन के पहाड़ा में पाँच नहीं आता है, इसलिए दोस्तों हम क्या करेंगे, अब देखेंगे कि इस तीन के पहाड़ा में पाँच से कम कोई संख्या आती है, तो हाँ तीन आती है। कितने बार में, एक बार में। इसलिए दोस्तों हम क्या करेंगे, इस पाँच को तीन बना देंगे। तो दोस्तों इस पाँच को तीन बनाने के लिए क्या करना होगा, इस पाँच में से इधर दो भेजना होगा। तो चलिए हम भेज देते हैं। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, देखिए यहाँ पर तो पाँच था, लेकिन जब पाँच में से इधर दो हम भेज देते यहाँ पर कितना हो गया, तीन न हो गया। अब दोस्तों क्या होगा, यह तीन जो है इस तीन से एक बार में कट जाएगा क्योंकि तीन का ही तीन होता है। देखिए दोस्तों इस सात के आगे आकर दो लग गया है तो दो और सात मिलकर कितना हो जाएगा, सत्ताईस हो जाएगा। तो अब दोस्तों क्या होगा, यह सत्ताईस जो है इस तीन से नौ बार में कट जाएगा क्योंकि तीन नवा सत्ताईस होता है। यहाँ पर तो दोस्तों उन्नीस आ गया, तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि उन्नीस जो है एक अभाज्य संख्या है, इसलिए उन्नीस को उन्नीस से कटा देंगे तो ये एक बार में कट जाएगा। देखिए दोस्तों हम एक सौ इकहत्तर का अभाज्य गुणनखंड निकाल रहे थे, इसलिए एक सौ इकहत्तर जो ये संख्या है इसको पूरी तरह से अभाज्य संख्या से कटा लिए हुए हैं। अब कुछ इस प्रकार से यहाँ पर लिखेंगे एक सौ इकहत्तर बराबर। देखिए दोस्तों एक सौ इकहत्तर जो ये संख्या एक दो दो बार तीन से कटा है और एक बार उन्नीस से कटा है, तो इन सभी को क्या करेंगे यहाँ पर गुणे के रूप में लिखेंगे। तो चलिए लिखते हैं तीन गुणे तीन गुणे उन्नीस। तो दोस्तों जो यह आ गया ना तीन गुणे तीन गुणे उन्नीस, यही क्या हो गया, इस एक सौ इकहत्तर का अभाज्य गुणनखंड यानी कि प्राइम फैक्टर हो गया। अब दोस्तों इसको क्या करेंगे, घातांकीय रूप में सजाकर लिख देंगे कुछ इस प्रकार से। देखिए दोस्तों यहाँ पर एक सौ इकहत्तर है तो इस एक सौ इकहत्तर को इसी तरह से यहाँ पर लिखेंगे और बराबर के चिन्ह देंगे। देखिए दोस्तों यहाँ पर तीन जो है ना यह दो बार है, एक दो, इसलिए क्या करेंगे दोस्तों तीन की घात दो लिख देंगे और गुणा का चिन्ह देंगे। यहाँ पर दोस्तों उन्नीस सिर्फ एक बार है, इसलिए उन्नीस को एक बार इसी तरह से लिख देंगे। तो यही जो दोस्तों हो गया ना यह घातांकीय रूप में हो गया। तो I hope दोस्तों आप लोग इस वीडियो में जान गए होंगे कि एक सौ इकहत्तर का अभाज्य गुणनखंड यानी कि प्राइम फैक्टर्स क्या होता है।